साथियों, एक बार फिर से हम लोग William Shakespeare के एक नए प्ले, एक नए नाटक कॉमेडी प्ले को डिस्कस करेंगे जिसका नाम है the Taming of the Shrew. अगर हम the Taming of the Shrew की बात करते हैं तो इसके थोड़े से की फैक्ट्स को समझते चलिएगा साथियों। इसमें क्या है, रिटन अर्ली प्ले, यानी कि इनके जो प्ले थे वो दोस्तों तीन भागों में डिवाइड थे, अर्ली प्ले, मिडिल प्ले और लेटर प्ले। अगर हम इस प्ले की बात करें the Taming of the Shrew, जो कॉमेडी प्ले है, ओके, जिसका जेनर दोस्तों कॉमेडी है, तो ये जो लिखा गया था वो अर्ली कॉमेडी माना जाता है इनका, और ये 1590 से 91 के बीच में लिखा हुआ माना जाता है। और इसकी मेनली जो सेटिंग हुई थी, दे, देखो दोस्तों एक चीज़ विशेष ध्यान रखो कि आखिर क्वेश्चन हमारे कहाँ से पुटअप होते हैं, किस तरीके से। एक तो सबसे बड़ी चीज़ ये है कि जब भी William Shakespeare को आप स्टडी कर रहे हो तो उनके कैरेक्टर को, यानी कि उनके प्ले के कैरेक्टर को बेहतरीन तरीके से समझ करके जाइएगा। उनका सोर्सेस क्या है दोस्तों, सेटिंग कहाँ है, कब रिटर्न हुआ, पब्लिश कब हुआ, जेनर क्या है, ये सारी चीज़ों से क्वेश्चन बनते हैं दोस्तों। तो उन क्वेश्चंस को ज़रूर पढ़ के जाइएगा और एक बार सभी प्ले की हिंदी ज़रूर पढ़ के जाइएगा, जिससे कि आपको उनके बारे में अगर किसी भी तरीके से कुछ भी क्वेश्चन पूछा जाए तो आप उसका आंसर देने में ओके सक्षम हो। तो चलो एक बार हम लोग बताते हैं इसको। और इसकी सेटिंग कहाँ हुई, मेनली दोस्तों वो इटली में हुई है, और इटली का ओके कहाँ, पेडुआ में, इटली के पेडुआ में। रिटन इन इंग्लैंड, ये इंग्लैंड में लिखा गया और पब्लिश हुआ था ये फर्स्ट फोलियो 1623 में दोस्तों। इसका जेनर क्या है, ये एक कॉमेडी प्ले है। अगर दोस्तों हम इसके सोर्स की बात करें तो सोर्स में ये एक जो आ, हम लोग पढ़ रहे हैं Taming of the Shrew, Taming of the Shrew जो William Shakespeare का माना जाता है वो कुछ उससे मिलता जुलता माना जाता है, इसका सोर्स माना जाता है। तो कभी भी इनका सोर्स लिखने के लिए आ जाए तो दोस्तों आपको बताना है, एक अनोनिमस, अनोनिमस का मतलब होता है गुमनाम, जिसका कोई नाम ना हो, नाम रहित। एक बैलड था जिसका नाम था a merry jest of a shrewd and cursed wife, cursed wife, जो कि प्रिंट हुई थी 1550 में दोस्तों। अच्छा, इसकी थोड़ी सी मैं कहानी बता दूं। A merry jest of shrewd wife and cursed, sorry, a merry jest of a shrewd and cursed wife, इसका एक बेसिकली मीनिंग क्या था कि उस समय जो महिलाएं होती थीं ओके, वो बहुत ही चतुर और जिद्दी वाइफ के हिंसक की कहानी को बताता है। ये जो बैलड है ना, ये जो पूरा का पूरा बैलड है जिसका नाम है a merry jest of a shrewd and a crushed wife, ये क्या करता है, एक चतुर और जिद्दी वाइफ की हिंसक कहानी को बताता है जो उसे अच्छा व्यवहार सिखाने के लिए एक नमकीन घोड़े की खाल में पीटा और लपेटा जाता है। और ये लगभग अगर हम बात करें जैसा कि लिखा हुआ है कि 1550 के आसपास लिखा गया, but that is not the confirm. और इसमें कुछ अगर हम बात करें, इसमें बहुत कुछ जो है the Taming of The Shrew हमने पहले भी बता चुके हैं कि जो William Shakespeare का नाटक है Taming of The Shrew, वो इसी का स्रोत माना जाता है जिसमें पेट्रासियो की तुलना की जाती है। तो चलो हम लोग डिस्कस करते हैं इसमें। ये बड़ी लोकप्रिय कहानियाँ हुआ करती थी पहले। ओके, एक चतुर और जिज्ञासु पत्नी में जो मीरा जेस्ट में होता क्या है, ये सारी चीज़ें इसमें दिखाई जाती है। तो हम तुम्हें आगे चल करके इस कहानी को भी the taming, लेकिन हम लोग पढ़ रहे हैं अभी the Taming of The Shrew को, तो हमने एक सोर्स बता दिया कि जो Taming of the Shrew William Shakespeare का कॉमेडी है वो लिया कहाँ से गया है। तो आप ध्यान रखोगे, मैं बार बार रिपीट करता हूँ, देखो क्वेश्चन बनने लायक होते हैं, मैं वहीं से क्वेश्चन बनाता हूँ। अनोनिमस एक गुमनाम बैलड था जिसका नाम था a merry jest of shrewd and a crustal wife, जो कि प्रिंट हुआ था 1590 में। अच्छा, हम इसके सेटिंग की बात कर लेते हैं कि इसकी सेटिंग कहाँ हुई। तो सेटिंग मैं पहले ही बता चुका हूँ, मेनली जो सेटिंग होती है वो इटली के पैडुआ में होती है, वहीं से कहानी की शुरुआत भी होगी दोस्तों। और कभी-कभी हमें जो पेट्रासियो होता है, पेट्रासियो के घर की जो है सेटिंग दिखाई जाती है, तो हम कह सकते हैं समटाइम इन पेटुआ। और अगर कहीं ऑप्शन में इटली लिखा हो तो इटली भी ऑप्शन आपका सही होगा। इटली के पेडुआ से बेसिकली शुरुआत होती है, sometime in Petruchio's home, okay, in the country दोस्तों, ये सेटिंग हो गई। तो चलो अब हम थोड़ा सा मेन कैरेक्टर की बात कर लेते हैं तेजी से, और फिर मैं इसके मेन प्लॉट की बात करेंगे दोस्तों। बहुत ही प्यारा ये the Taming of The Shrew होने वाला है, जरा लास्ट तक बने रहिएगा आप। इसमें जो मेन कैरेक्टर कौन-कौन से होते हैं जरा समझिएगा दोस्तों। कैथरीना कौन होती है? कैथरीना कैटेमिनो, ओके, कैथरीना मिनोला इसका पूरा नाम होता है। क्या होता है? कैथरीना, कैथरीना मिनोला इसका पूरा नाम होता है। इसको शॉर्ट फॉर्म में हम कैटे कहते हैं। क्या कहेंगे? कैटे। ओके, ये कौन है? ये श्रू दिखाई जाती है। कौन दिखाई जाती है दोस्तों? श्रू ऑफ द टाइटल. और ये एक बैप्टिस्टा मिनोला नाम का बहुत ही धनी व्यक्ति होता है, रिच पर्सन होता है, उसकी पुत्री दिखाई जाती है। कौन? कैथरीना। कैथरीना और बियांका ये दो बहनें होती हैं। फिर समझिएगा, कैथरीना और बियंका क्या है? दो सगी बहनें हैं, जिसमें कैथरीना बड़ी है और बियंका छोटी है। ये दोनों बहनें किसकी पुत्रियां हैं? बैप्टिस्टा की। किसकी? बैप्टिस्टा एक धनी व्यक्ति दिखाया जाता है, इसका पूरा नाम होता है बैप्टिस्टा मिनोला। क्या होता है? बैप्टिस्टा मिनोला। ओके, ध्यान रखिएगा। अब बियंका कौन है? बियंका सिस्टर ऑफ कैथरीना, यानी कि इसकी कौन है? ये बहन है और डॉटर ऑफ बैप्टिस्टा। ओके, ये सब चीजें हम बता ही चुके हैं। अगला हम बैप्टिस्टा की बात करेंगे तो बैप्टिस्टा क्या है? दोनों पुत्रियों का पिता है। किसका? कैथरीना का और बियंका का। और ये बैप्टिस्टा है कौन दोस्तों? तो एक rich gentleman of Padua, Padua जो कि इटली का एक शहर है, ओके, वहाँ का एक रिच जेंटलमैन दिखाया जाता है। पेट्रासियो की अगर हम बात करें दोस्तों कि ये पेट्रासियो कौन है, तो पेट्रासियो कैथरीना का हस्बैंड दिखाया जाता है। कौन दिखाया जाता है? कैथरीना का हस्बैंड दिखाया जाता है। A rich gentleman of Verona. कौन दिखाया जाता है? A rich gentleman of Verona होता है। बरोना का एक नया, ओके, बहुत ही धनी व्यक्ति होता है। दूसरा हम तीन और की बात करेंगे, ग्रेमियो की बात करेंगे। एक कैरेक्टर ग्रेमियो होता है, लुसेंसियो होता है और हॉर्टेंसियो होता है। फिर रिपीट करता हूँ, ये तीनों कैरेक्टर, कैरेक्टर देखो विशेष ध्यान रखना, सबसे अच्छे से पढ़ के जाना है अगर आपको TGT PGT पे बहुत अच्छा कमांड करना है। बाकी तो आपकी मर्जी, ओके, जैसे भी पढ़ना चाहो, अच्छा लगे तो वीडियो आगे तक देखो, नहीं अच्छा लगे तो ड्रॉप भी कर सकते हो, ओके, क्योंकि टाइम किल करने से कोई मतलब नहीं बनता है। समझ आए तो वीडियो को कंटिन्यू करो। दूसरी चीज़ क्या है यहाँ पर समझने वाली बात यह है कि तीन कैरेक्टर जो कि सूटर्स ऑफ बियंका दिखाए जाते हैं। अच्छा, ये सूटर कौन होते हैं दोस्तों? सूटर्स का मतलब होता है शादी करने के इच्छुक व्यक्ति, शादी करने के इच्छुक व्यक्ति। तो तीन लोग बियंका से शादी करने के इच्छुक व्यक्ति। मैं इनकी हिंदी स्टोरी जब हिंदी कहानी लेकर के चलेंगे तब आपको एक एक word the taming of the shrew का समझ आएगा साथियों। तो हमने क्या बताया कि जो ग्रेमियो है, लुसेंसियो है, हॉर्टेंसियो है, ये तीनों सूटर ऑफ बियंका दिखाए जाते हैं, ओके। और जो पेट्रेसियो है, अभी देखो फोर्थ कैरेक्टर, कितने कैरेक्टर आ चुके, पेट्रेसियो ये जो है वो कैथरीना, कैथरीन से शादी करना चाहता है, जबकि कैथरीन से कोई भी शादी नहीं करना चाहता। ये कहानी मैं तुमको आगे चल करके बताऊंगा, अभी तो मैं कैरेक्टर को थोड़ा सा डिस्कस कर रहा हूँ शॉर्ट में। अब लुसेंसियो कौन होता है? लुसेंसियो सन ऑफ विसेंसियो है। किसका है? विसेंसियो का पुत्र दिखाया जाता है। और ये लुसेंसियो जो है प्यार करने लगता है बियंका को। बियंका को देखते ही एकदम पागल हो जाता है दोस्तों। अब ये विसेंसियो कौन है? विसेंसियो को जरा समझ लो। Vicencio an old gentleman of Pisa. Okay, कौन है? ओल्ड जेंटलमैन दिखाया जाता है, कहाँ का? पाइसा का। ओके, अगला क्रिस्टोफर स्लाई। किसकी बात करेंगे? क्रिस्टोफर स्लाई कौन है? तो क्रिस्टोफर स्लाई एक्चुअली क्या होता है, मेन प्लॉट के अलावा सब प्लॉट के जो मेन प्लॉट है उसका एक इंडक्शन है दोस्तों, एक इंट्रोडक्शन भी है, तो उसमें एक अलग कहानी चलती है क्रिस्टोफर स्लाई की, जो कि एक ड्रंकन, ड्रंकन टिंकर दिखाया जाता है। टिंकर क्या होता है? बेसिकली एक बर्तन बनाने वाला या बर्तन बेचने वाले को टिंकर कहा जाता है साथियों। ठीक है, अब हम इसके बात करेंगे अगला। अब अगला जो कैरेक्टर होता है वो बार्थोलोमियो दिखाया जाता है। बार्थोलोमियो कौन होता है? लॉर्ड्स का पेज बॉय दिखाया जाता है। लॉर्ड्स का पेज बॉय कौन होता है? बार्थोलोमियो। ओके, अब आपको क्लियर समझ आ गया होगा दोस्तों कि कौन-कौन से हमारे मेन कैरेक्टर हैं। कैथरीना मिलोना, जिसका शॉर्ट नेम कैटे है। ओके, और ये शुरू दिखाई जाती है, तो कभी-कभी पूछ लिया जाता है कि the Taming of the Shrew में श्रू कौन है, तो कैथरीना, कैथरीना कैटे। यहाँ पर श्रू का मतलब होता है चतुर और जिज्ञासु पत्नी, अर्थात जिसको सेंस ना हो, ये भी कह सकते हो दोस्तों। ठीक है, अब अगला कौन है? बियंका, जो कि कैथरीना की बहन है और बैप्टिस्टा की पुत्री है। बैप्टिस्टा की दो पुत्री होती हैं, कैथरीना और बियंका। बैप्टिस्टा स्वयं एक जेंटलमैन होता है, पेडुआ का एक रिच जेंटलमैन कह सकते हो। पैट्रिसियो जो है वो कैथरीना से शादी करने का इच्छुक व्यक्ति है और बाद में इसकी क-, जो है कैथरीना से शादी हो भी जाती है। और पैट्रिसियो एक वेरोना का जेंटलमैन दिखाया जाता है। ग्रेमियो, लुसेंसियो, हॉर्टेंसियो, ये तीनों <coughs> बियंका से शादी करना चाहते हैं, इसीलिए सूटर्स आप बियंका हैं, बियंका से शादी करने के इच्छुक व्यक्ति हैं। लुसेंसियो जो है विसेंसियो का पुत्र दिखाया जाता है, जो कि बियंका को देखते ही पागल हो जाता है। Love in is love with Bianca. Okay, Vicencio एक ओल्ड जेंटलमैन होता है पाइसा का। और अगले कैरेक्टर की अगर हम बात करें तो क्रिस्टोफर स्लाई है, एक ड्रंकन टिंकर दिखाया जाता है। टिंकर के बारे में मैं बता चुका हूँ। बार्थ बार्थोलोमियो एक लॉर्ड्स पेज बॉय दिखाया जाता है, जो कि, आ, क्रिस्टोफर स्लाई से क्या करता है, मजे लेता है। ओके, अर्थात प्रैंक करता है, जिसके साथ में आगे की कहानी हम शुरू करने से पहले थोड़े से इसके कुछ फेमस स्पीचेस के बारे में बता दूं। इसके दो, इस प्ले जो कॉमेडी है, इस कॉमेडी के दो स्पीच जो है वो बहुत ही ज़्यादा फेमस है साथी। इनके प्रसिद्ध भाषण आखिर हैं कौन कौन से, देखिएगा। उन्होंने कहा no profit grows where is no pleasure, नो प्रॉफिट यानी कि कोई लाभ नहीं बढ़ता है जहां कोई खुशी नहीं होती है। ओके, फिर time in brief sir study what you most affect, a ट्रैनियो द्वारा कहा जाता है एक्ट फर्स्ट और सीन फर्स्ट में दोस्तों। अगला दूसरा इसका मोस्ट इम्पॉर्टेंट स्पीच है दोस्तों, a woman moved is like a fountain troubled, muddy ill seeming thick, okay, bereft of beauty, thy husband is thy lord, thy life, thy keeper, thy head, thy sovereign, one that cares for thee. एक कैथरीना बोलती है और किसमें, एक्ट फिफ्थ सीन सेकेंड में दोस्तों। किसमें कैथरीन बोलती है जो है एक्ट फिफ्थ और सीन सेकेंड में। और ये टोटल कॉमेडी जो है पांच एक्ट में ही डिवाइड है दोस्तों। तो अब आपको अच्छे से पता चल गया होगा दोस्तों कि एक महिला जैसा ओके मूव करते जैसा फव्वारा परेशान महिला बीमार लग रहा है, जैसे मोटी सुंदर का ये क्या होता है, तेरा पति तेरा स्वामी तेरा जीवन तेरा रक्षक, ये सारी चीज़ों की तेरा प्रभु, ओके, एक जो तुम्हारी परवाह करता है वही सब कुछ होता है, यानी कि अपने पति के बारे में जो है कैथरीन बोलती है दोस्तों इसमें। अब आपको इसके मेन प्लॉट की ओर हम ले चलते हैं दोस्तों। पहले तो थोड़ा सा हम इसके सब प्लॉट की ओर जाएंगे। हम पहले भी बता चुके हैं कि इसका क्या है, कैथरीना कैटे मिलोना जो है वो शुरू दिखाई जाती है आप द टाइटल की, टाइटल की शुरू है, और बियंका मिनोला। अच्छा, इनके आगे सबके मिनोला क्यों लगा है, क्योंकि ये इनका जैसे हम लोग नहीं होते हैं कि अपने नाम के आगे कोई गुप्ता लगाता है, कोई गंगवार लगाता है, कोई अग्रवाल लगाता है, कोई कुछ लगाता है, वैसे ही इनके नाम के आगे जो है इनकी उपजाति क्या है, जाति मिनोला लगाते हैं। तो इसीलिए इनके पिता का नाम जो है कृष्ण, इनके पिता के नाम के आगे मिनोला लगा है, तो कैथरीना और बियंका ये सभी, तो बैप्टिस्टा मिलोना इनके पिता हैं और इनकी दो पुत्री हैं कैथरीना और बियंका। ठीक है, पेट्रोसियो सूटर ऑफ कैथरीना दिखाया जाता है। Okay, Gremio, okay, elderly suitor of Bianca, Bianca के तीन सूटर दिखाए जाएंगे, लुसेंशियो और हॉर्टेंसियो। ओके, ये तीनों जो हैं किसके, बियंका के शूटर हैं। और हॉर्टेंसियो के बारे में एक जानकारी और दे दूं, ये प्रटे आ, पेटेसियो का क्या है, दोस्त भी दिखाया जाता है। ग्रूमियो जो है वो पेटेसियोज का मैन सर्वेंट दिखाया जाता है, ग्रूमियो, और ट्रेनियो जो है वो लुसेंशियो का मैन सर्वेंट है दोस्तों। इसके बाद ओके, बाइंडोलो is servant of Lucentio है और विसेंशियो जो है फादर ऑफ लुसेंशियो, एक विडो दिखाई जाती है वाइड बाई, और इसके बाद हॉर्टेंसियो के द्वारा उससे शादी कर ली जाती है। तो हॉर्टेंसियो की शादी किससे होती है? ओके, एक विडो से, ध्यान रखिएगा। इसके बाद लुसेंशियो की शादी किससे होती है? बियांका से। और नेक्स्ट इसमें हॉर्टेंसियो हो गया, लुसेंशियो हो गया, लुसेंशियो की तो शादी लास्ट में बियांका से हो ही जाती है, हॉर्टेंसियो एक उससे। और इसके बाद पेटेसियो बचता है, वो कैथरीन से शादी कर लेता है। तो अब तो आसानी से आपको समझ आ गया होगा। ओके, ये कुछ शॉर्ट कैरेक्टर होते हैं जिनका कोई काम नहीं होता है, फिर भी एक बार को देख लीजिएगा। कर्टिस सर्वेंट ऑफ पेट्रिसियो दे, ओके, आ, पेट्रिसियो दिखाया जाता है। ओके, इसके बाद ये भी इसका पेट्रिसियो का सर्वेंट है, पेट्रिसियो के ये तीनों पेट्रिसियो के सर्वेंट दिखाए जाते हैं दोस्तों। ओके, नेक्स्ट पीटर भी पेट्रिसियो का, ये सभी जितने भी हमने यहाँ पर ये लाइन लिखी है ये देखिएगा ध्यानपूर्वक कि ये सभी पेट्रिसियो के सर्वेंट दिखाए जाते हैं दोस्तों। ओके, नेक्स्ट कुछ ऑफिसर होते हैं, कुछ लॉर्ड्स भी होते हैं। हमने पहले भी बताया था कि दोस्तों इसमें क्या होता है, एक इंडक्शन चलता है, तो इंडक्शन में अपीयर होने वाले जो कैरेक्टर होते हैं वो कौन-कौन से होते हैं, कभी-कभी पूछ लिया जाता है। तो इंडक्शन में जो कैरेक्टर्स अपीयर होते हैं वो क्रिस्टोफर सिलाई होता है मेन कैरेक्टर, एक ड्रंकर, ड्रंकन टिंकर दिखाया जाता है, और हॉस्टेस के द्वारा आप एन ओके एल्को हाउस एल एले हाउस से जो अल्कोहलिक हाउस होता है, बार होता है, उसके बाहर इसको हॉस्टेस के द्वारा फेंक दिया जाता है। फिर उसी रास्ते से एक लॉर्ड गुजर रहा होता है, वो प्ले करता है प्रैंक जो है किस पर, सिलाई पर। आगे हम कहानी बताएंगे कैसे। और बार्थोलोमियो जो है वो लॉर्ड्स का पेज बॉय दिखाया जाता है। ओके, इसके बाद लॉर्ड्स हंट्समैन हैं, प्लेयर्स हैं, सर्विंग मैन हैं, ये बहुत सारी चीज़ें हैं। और लास्ट में दोस्तों हम आपको एक क्वेश्चन भी करवाएंगे इस पर आधारित, तो आप लोग बने रहिएगा अंत तक। चलो हम लोग शुरू करते हैं इसके हिंदी स्टोरी। दोस्तों अगर हम इसके हिंदी स्टोरी की बात करते हैं तो शुरुआत इसकी कुछ ऐसे होती है। इसमें दो चीज़ें दिखाई जाती हैं, एक इंडक्शन होता है। इंडक्शन में कुछ ऐसे शुरू होता है कि एक शराबी भिखारी जिसका नाम क्रिस्टोफर सिलाई है, ध्यान से सुनिएगा, एक शराबी भिखारी जिसका नाम क्रिस्टोफर सिलाई है। ओके, जिसको एक शराब खाने के बाहर फेंक दिया जाता है एक हॉस्टेस के द्वारा। एक हॉस्टेस के द्वारा इसको शराब खाने के बाहर फेंक दिया जाता है और फेंकने के बाद वह वहीं पर सो जाता है। तो वहाँ से एक लॉर्ड निकल रहा होता है। कौन? एक लॉर्ड जो है वो वहाँ से होकर के निकल रहा होता है अपने साथियों के साथ। वो इसको देख लेता है। किसको? क्रिस्टोफर स्लाई को देख लेता है। किसको देख लेता है? क्रिस्टोफर स्लाई को दोस्तों। अब पड़े हुए, अब हुआ क्या कि अपने साथियों के साथ जो है वो इसको देख लेता है। अब देखने के बाद जो पड़ा हुआ वह इस भिखारी के साथ मजे लेने की सोचता है। ए लॉर्ड इस भिखारी के मजे लेने के लिए रईसों वाले कपड़े पहना देता है और ये यकीन दिलाने के लिए कि ये कोई भिखारी नहीं, असलियत में ये एक रईस आदमी है, एक लॉर्ड है, ओके, और अपनी असली आइडेंटिटी भूल चुका है, पागल हो गया है, पंद्रह साल से ये पागल है, इसलिए खुद को शराबी समझ रहा है। और लॉर्ड का एक आदमी इसी तरीके से जो लॉर्ड का एक आदमी क्रिस्टोफर स्लाई की वाइफ का भेष रख लेता है, ओके, जिसको हम पेज बॉय कहते हैं। वाइफ क्रिस्टोफर स्लाई का वाइफ बन जाता है। कौन? आप पेज बॉय इन डिस्गाइज, भेष बदल करके आ जाता है। और जब इसको होश आया तो सब इससे माय लॉर्ड माय लॉर्ड कह करके पुकार रहे थे। तो शराबी को यकीन हो गया कि वो किसी समय में एक रईस आदमी था और कुछ समय के लिए पागल हो गया। मतलब इसे पूरा का पूरा ऐसा प्लॉट को, ओके, ऐसा प्रैंक किया गया क्रिस्टोफर स्लाई के ऊपर लॉर्ड के द्वारा कि क्रिस्टोफर स्लाई को एकदम पूरा यकीन आ गया कि वो जो है एक बड़ा आदमी था। यानी कि पूरी तरीके से इसने क्या करा, उसको इस बात का यकीन दिलवा दिया दोस्तों। तो अब आपको जो शेक्सपियर के जितने भी प्ले हैं वो तीन भागों में तो डिवाइड थे, अर्ली प्ले, मिडिल प्ले और लेटर प्ले। और आज हम लोग जो डिस्कस कर रहे हैं वो एक इनका इंपॉर्टेंट प्ले है जिसका नाम Taming of The Shrew है, आप लोगों को पता ही है। अच्छा, जो play Taming of The Shrew है वो William Shakespeare की एक कॉमेडी माना जाता है जिसको हमने बताया था कि 1990 से बानवे के बीच में लिखा गया। और नाटक की जो शुरुआत होती है इसमें एक फ्रेमिंग डिवाइस का प्रयोग किया जाता है जिसको अक्सर इंडक्शन कहा जाता है। फ्रेमिंग डिवाइस के बारे में हम पहले भी चर्चा कर चुके हैं, एक बार डिस्कस कर चुके हैं दोस्तों, जिसको बेसिकली इंडक्शन कहा जाता है या ये कह सकते हो इंट्रोडक्शन। तो सबसे मज़े की बात तो यही है दोस्तों कि इस कॉमेडी का एक इंट्रोडक्शन है, ओके। तो जब इस प्ले की शुरुआत होती है तो एक कैरेक्टर होता है जिसका नाम क्रिस्टोफर स्लाई होता है और ये एक टिंकर होता है। टिंकर के मतलब मैं बता चुका हूँ, बर्तन बनाने वाला होता है। और ये एक लोकल और यहाँ का एक लोकल लॉर्ड होता है, जहाँ से इसकी शुरुआत होती है, मैं वो कहानी बता रहा हूँ। ओके, एक लोकल लॉर्ड है जो ये सोचता है कि चलो आज क्रिस्टोफर स्लाई के साथ एक प्रैंक किया जाए। जब क्रिस्टोफर स्लाई सो रहा होता है तो उसे लॉर्ड के कपड़े पहना देता है और एक आलीशान महना, महल में ले जा कर के उसको सुला देता है। ओके, कौन? लॉर्ड। किसको? क्रिस्टोफर स्लाई को। और अपने सभी नौकरों से कहता है कि तुम्हें ऐसा बिहेव करना है कि क्रिस्टोफर स्लाई जब जागे तो उसे ऐसा लगना चाहिए कि वह एक लॉर्ड है और हम सब लोग उसके सेवक हैं। और इस लोकल लॉर्ड ने क्रिस्टोफर स्लाई को ही क्यों चुना? क्योंकि उसे पता था इसकी दिमागी हालत ठीक नहीं है, ओके, कुछ ठीक नहीं है, तो स्लाई आ, उसने इसको चुन लिया कि ठीक है, प्रैंक करने के लिए ये सबसे अच्छा कैरेक्टर है दोस्तों। अब क्रिस्टोफर स्लाई आ, जब ये जागता है तो खुद को एक लॉर्ड के कपड़े में पाता है। बहुत अच्छे लॉर्ड जैसे राजा महाराजाओं के कपड़े नहीं होते, उसको वैसे कपड़े पहनाई दिए गए थे लॉर्ड के द्वारा, तो एकदम लॉर्ड लग रहा था। और राजमहल के बेड पर अपने आप को देखता है तो वह थोड़ा सा आश्चर्यचकित हो जाता है, बड़ा परेशान हो जाता है। वह कहता है कि मैं यहाँ कैसे आ गया। तो वहाँ के नौकर लोग उसे बोलते हैं कि आप तो लॉर्ड हो, आप तो राजा हो, ओके यहाँ के। तो वो कहता है नहीं, मैं तो एक बर्तन बेचने वाला हूँ, मैं तो एक टिंकर हूँ, बर्तन बनाने वाला हूँ। तो सब लोग कहते हैं नहीं आप तो लॉर्ड हैं, आप तो लॉर्ड हैं, आप टिंकर नहीं हैं। सब लोग उसको ऐसा यकीन दिलाने में लगे हुए थे कि वो टिंकर नहीं बल्कि लॉर्ड ही है। स्लाई को विश्वास तब होता है जब एक पेज बॉय उनकी वाइफ, उनकी पत्नी का रूप बदल करके आती है। ओके, तो स्लाई सोचता है कि मैं एक लॉर्ड हूँ, उसे विश्वास हो जाता है और ये मेरी वाइफ है। अब वह लॉर्ड जो उसके साथ प्रैंक खेल रहा था वह सिलाई से कहता है कि चलो आज आपके लिए एक नाटक का आयोजन करते हैं, एक प्ले का आयोजन करते हैं। तो हम लोग एक प्ले देखते हैं और उस प्ले का नाम है Taming of The Shrew. अब प्ले की कहानी शुरू होती है एक इटालियन सिटी पेडुआ से। यही कहानी की हम शुरुआत करेंगे। एक इटालियन सिटी होता है दोस्तों पेडुआ, आप देख पा रहे होंगे ये एक इटालियन सिटी है। कौन सा है दोस्तों? Italian city. तो फिर से इस सिटी का नाम मैं इसलिए बार बार ले रहा हूँ, आपको याद रखना है क्योंकि इंपॉर्टेंट चीज़ है। यानी कि प्ले की जो शुरुआत होती है वो पेडुआ के एक इटालियन सिटी से होती है, ओके, जिसमें एक यंग रिच मैन है जिसका नाम है लुसेंशियो। फिर से रिपीट करता हूँ, जिसमें एक रिच मैन है, ओके, जिसका नाम है क्या? लुसेंशियो। क्या नाम है दोस्तों? लुसेंशियो।
अब लुसेंसियो उसके दो नौकर हैं, ट्रैनियो और बिंडेलियो। कौन? ट्रैनियो और बिंडेलियो, ये दो नौकर हैं किसके? लुसेंसियो के दोस्तों, ट्रैनियो और बिंडेलियो। जो लुसेंसियो यूनिवर्सिटी, यानी कि तब क्या होता है, जो लुसेंसियो होता है वो यूनिवर्सिटी जाता है पढ़ने के लिए, वहाँ पर वह एक लड़की को देखता है जिसका नाम होता है बियंका। क्या नाम होता है दोस्तों? बियंका। और ये बियंका किसकी पुत्री होती है? बैप्टिस्टा, ओके, मिलोना की। बैप्टिस्टा मिलोना की क्या होती है? ये पुत्री होती है दोस्तों। <coughs> बैप्टिस्टा मिलोना, थोड़ा सा स्पेलिंग यहाँ पर थोड़ा मिस्टेक हो गई है दोस्तों, उससे आप अपना ठीक कर लीजिएगा। यहाँ पर तो उससे जाकर के क्या करता है ये, जैसे उसको देखता है तो एकदम पागल हो जाता है उसके लिए। पहले ही यानी कि एक लड़की को देखता है जिसका नाम हम बता ही चुके हैं, क्या होता है, बियंका होता है, और पहली नज़र में उसको उससे प्यार हो जाता है। लेकिन बियंका से शादी करने के लिए लुसेंशियो के सामने दो प्रॉब्लम थी। समझिएगा मेरी कहानी को, क्योंकि आ, बियंका से शादी करने के लिए लुसेंशियो के सामने दो समस्याएं थी, दो प्रॉब्लम थी। पहली तो ये थी कि बियंका के पहले से ही दो सूटर हैं, पहले से ही मैं पिछले बता चुका हूँ बियंका के टोटल तीन सूटर थे, ओके, एक उनमें से कौन है, लुसेंसियो भी है तो, और हॉर्टेंसियो भी होता है, ध्यान रखिएगा। तो इसके पहले से ही दो सूटर हैं, उनमें से एक हॉर्टेंसियो और दूसरा ग्रेनिको है। कौन? ग्रेनिको। हॉर्टेंसियो और ग्रेनिको। फिर रिपीट करता हूँ, हॉर्टेंसियो और ग्रेनिको। मैं आपको दिखा देता हूँ, एक हॉर्टेंसियो है और दूसरा ग्रेनिको। ये किसके? बियंका के सूटर हैं। तो एक, दो और तीसरा लुसेंसियो, ये तीनों जो हैं वो बियंका के सूटर हैं, बियंका से शादी करने के इच्छुक व्यक्ति। और बियंका जो है वो बैप्टिस्टा मिनोला की पुत्री है, ठीक है, बैप्टिस्टा मिनोला की पुत्री है। और बैप्टिस्टा मिलोना की वैसे तो दो पुत्री हैं, एक बियंका है, दूसरा कैथरीन है। लेकिन बियंका के से तो शादी करने को बहुत सारे इच्छुक, बहुत सारे रिश्ते आते हैं, लेकिन कैथरीन से कोई भी शादी करने को तैयार नहीं है, क्योंकि ये एक मुंहफट लड़की है। मैं और दूसरी <coughs> बड़ी समस्या है, मैं आपको बताता हूँ, ये तो पहली समस्या के बारे में मैंने डिस्कस कर दिया। दूसरी बड़ी समस्या ये है कि जो बियंका के फादर बैप्टिस्टा मिलोना है। कौन है बियंका के फादर? कौन? बैप्टिस्टा मिलोना है, जो कि एक वेल्दी पर्सन है और उनकी ये शर्त है कि जब तक मेरी बड़ी बेटी कैथरीन की, जो कि एक श्रू है, ओके टाइटल भी है इस चैप्टर का हमारा, ओके श्रू है अर्थात रूड, बहुत रूड है, जब तक उसकी शादी नहीं हो जाती तब तक वो बियंका की शादी नहीं करेंगे। अब तो लुसेंसियो के सामने बड़ी समस्या थी, बोले यार ये तो अच्छा हुआ कि बैप्टिस्टा मिलोना हमारा जब तक शादी बियंका की हमसे नहीं करवाएंगे जब तक कैथरीन की शादी नहीं हो जाएंगे, और कैथरीन से कोई शादी करना नहीं चाहता क्योंकि ये एक मुंहफट लड़की है। अर्थात अब कैथरीन बहुत ही रूड है और बहुत बड़बोली है, ये ना तो बड़ों को प्यार करती है, ना तो बड़ों की इज्जत करती है और ना ही छोटों को प्यार करती है। शायद इसी कारण इसकी शादी में भी समस्याएं आ रही हैं। किसकी? कैथरीन की दोस्तों। अब थोड़ा सा तो यहाँ पर क्या होता है कि तो लुसेंशियो ये डिसाइड करता है कि वो बियंका के घर जाएगा। अब वो कहता है कि कैसे ना कैसे बियंका से तो मिला जाए, लेकिन बियंका से कैसे? तो ये जो लुसेंशियो होता है, ये जो लुसेंशियो होता है वो बियंका के घर जाता है, लेकिन कैसे जाता है? एक music teacher, sorry Latin tutor बन करके। बियंका के घर लैटिन ट्यूडर यानी कि एक लैटिन ट्रांसलेटर का टीचर बन करके जाता है। फिर मैं रिपीट करता हूँ, ध्यान रखना, यहाँ से क्वेश्चन कभी कभी पूछ लेते हैं कि लुसेंशियो बियंका के घर किस तरीके का, तो एक लैटिन ट्रांसलेटर या लैटिन ट्यूटर बन के वो बियंका के घर में रहने लगता है। अब एक तीसरे पर्सन की और एंट्री होती है, हॉर्टेंसियो। हॉर्टेंसियो भी बियंका से शादी करने का इच्छुक व्यक्ति है। एक सूटर दिखाया जाता है जो एक और सूटर है बियंका का, वो बियंका के घर जाता है, लेकिन ये भी अपना भेष बदल लेता है हॉर्टेंसियो भी, और ये भेष रखता है म्यूजिक टीचर का। तो यहाँ पे दो लोग भेष बदले हुए हैं दोस्तों। लुसेंशियो जो है वो लैटिन ट्यूटर का भेष बदलता है और हॉर्टेंसियो बियंका के घर में एक म्यूजिक टीचर बन करके रहने लगता है। लेकिन इन दोनों के सामने एक सबसे बड़ी समस्या है कैथरीन की शादी की। यार कैथरीन की शादी कैसे हो? अब कहानी आगे बढ़ती है तो हॉर्टेंसियो का एक दोस्त होता है। फिर मैं रिपीट करता हूँ, यहाँ पे हॉर्टेंसियो का एक दोस्त होगा। हॉर्टेंसियो का दोस्त कौन है दोस्तों? अब किसकी एंट्री होगी? एक नए कैरेक्टर की एंट्री होने वाली है।
जिसका नाम है पेट्रोसियो। ओके, जो कि बरोना का रहने वाला है, बरोना से आया है शादी के लिए। ओके, क्या नाम है? पेट्रोसियो। क्या नाम है? पेट्रोसियो। ओके, ये पेट्रोसियो जो है वो कहाँ से आया है? बरोना से आया है और ये शादी करने के लिए आया अपने नौकर के साथ में। ओके, वह बैप्टिस्टा मिलोना के घर आता है। किसके? बैप्टिस्टा मिलोना के घर आता है और कहता है कि मैं आपकी बड़ी बेटी कैथरीन से शादी करना चाहता हूँ। ये कौन कहता है? पैट्रिसियो। किससे कहता है कि मैं आपकी बड़ी बेटी कैथरीन से शादी करना चाहता हूँ। किससे? कैथरीन से शादी करना चाह। दोस्तों यहाँ पे कुछ स्पेलिंग मिस्टेक हैं तो आप इन पर मत जाइएगा, ठीक है। आ, इधर कैरेक्टर को देख लेना है तो इधर से देख लीजिएगा। अब स्लाइड बन गया है तो इसे हटा भी नहीं सकते। ओके, अगर हम बात करें Catherine, C A T H E R I N E होगा कैथरीन, ठीक है दोस्तों। आगे देखो यहाँ पे अब ये पेट्रोसियो है वो कैथरीन से शादी करना चाहता है। तो जैसे ही पेट्रोसियो ये बात कहता है कि मैं कैथरीन से शादी करना चाहता हूँ, तो ये जो हॉर्टेंसियो का दोस्त दिखाया जाता है, हॉर्टेंसियो का दोस्त दिखाया जाता है पेट्रोसियो, तो हॉर्टेंसियो पेट्रोसियो को समझाता है यार तू कैथरीन से शादी मत कर, ये तो बहुत ही बदतमीज लड़की है और इसको बिल्कुल भी अकल नहीं है, ना तो किसी से बातचीत करने की, ना तो किसी को सम्मान, एक पैसे का सम्मान भी नहीं देती है, और अपनों से बड़ों से कैसे बातचीत कर जा, की जाती है इसे ये भी तमीज़ नहीं है। ये एकदम अड़ियल घोड़ा समझ लो, बोले मुझे अड़ियल घोड़े की सवारी करना है। अब तो इसने पेट्रोसियो ने एकदम मन बना लिया कि वो शादी करेगा तो कैथरीन से ही करेगा। अब उसने कहा तो ठीक है। अब ये क्या होता है, शादी करने के लिए बैप्टिस्टा मिलोना के घर जाता है, यानी कि अब पेट्रोसियो इनके पिता कैथरीन के पिता बैप्टिस्टा मिलोना से जाकर के मिलता है और कहता है कि मैं आपकी बड़ी बेटी कैथरीन से शादी करना चाहता हूँ। कैथरीन उसे बहुत भला बुरा कहती है। जब पहली मुलाकात होती है कैथरीन और पेट्रोसियो की, तो पहली मुलाकात में कैथरीन पेट्रोसियो को लगे हाथों ले लेती है, लेकिन जो है पेट्रोसियो बड़े दिमाग से काम लेता है और इसकी बातों का बिल्कुल भी बुरा नहीं मानता। तो कैथरीन सोचती यार मैंने इसको इतना भला बुरा कहा लेकिन इस बंदे ने कुछ भी नहीं कहा। ओके, वह बहुत रूडली बात करती है लेकिन पेट्रोसियो को इस पर कोई फर्क नहीं पड़ता है। वह घोषणा कर देता है कि संडे को वह कैथरीन से शादी करूंगा। कौन? पेट्रोसियो। किससे?
कैथरीन से शादी करने के लिए संडे वाला दिन चुन लेता है। कैथरीन बड़ी सरप्राइज होती है कि मैंने तो इसे इतना भला भला बोला, लेकिन फिर भी ये शादी करने को तैयार है, कैसे तैयार हो गया। शादी की सभी तैयारियां शुरू हो जाती हैं। संडे का दिन है शादी का, लेकिन पैट्रिसियो, अब क्या हुआ, शादी का जैसे दिन आया, शादी का मुहूर्त आया, पैट्रिसियो बहुत लेट आया उस दिन। सभी तैयारियां शुरू हो जाती हैं। ओके, पैट्रिसियो अभी तक नहीं आया। कैथरीन घबरा जाती है कि शायद पैट्रिसियो भी अब भाग गया है, ओके अब वह नहीं आएगा। लेकिन काफ़ी समय बाद बहुत लेट पैट्रिसियो वहाँ पर आ जाता है। और जब वो आता है, जब उसकी एंट्री होती है पैट्रिसियो की, तो बहुत बुरी गंदी ड्रेस पहन करके आता है और बेकार के घोड़े पर बैठ करके आता है और कैथरीन से शादी करता है। शादी करने के तुरंत बाद ही समारोह चल ही रहा होता है, दावत अभी तक खत्म भी नहीं हो पाती है, तब तक पैट्रिसियो कैथरीन से कहता है कि चलो अब हम लोग बरोना चलते हैं, हमें यहाँ नहीं रुकना है। लेकिन कैथरीन की इच्छा है वहाँ रुकने की, ओके, बट जो पैट्रोसियो होता है वो कहता है अब तुम मेरी बीवी हो, जो भी मैं कहूँगा वो तुम्हें करना पड़ेगा। ओके, तो कैथरीन बेचारी वहाँ से चली जाती है, लेकिन पेट्रोसियो उसे रुकने नहीं, वो रुकने का मन होता है लेकिन रुकने नहीं देता, तो वो वहाँ से चली जाती है। वह उसको लेकर बरोना चला जाता है, जहाँ पर वह उसके साथ बहुत अच्छा व्यवहार नहीं करता। कई दिनों तक उसे खाना खाने को नहीं देता, ना ही सोने देता है। कौन? कैथरीन, सॉरी पैट्रिसियो, किसको? कैथरीन को। और वो ये कहता है मैं तुम्हें कितना प्यार करता हूँ, तुम इतने बेकार सा खाना खाओगे, मैं नहीं चाहता इतना बेकार खाना खाओ, मैं तो तुम्हें बहुत प्यार करता हूँ और तुम इतनी बेकार जगह पर सोओगी, मैं नहीं चाहता इतनी बेकार जगह पर सो। तो इस तरीके से ना तो वो उसको खाना खाने देता है और ना ही वह उसको सोने देता है। ये बेसिकली उसकी क्या होती है, एक चाल होती है पैट्रिसियो की कैथरीन को सुधारने के लिए, कैथरीन को ओके आ, जो है अपने रास्ते पर लाने के लिए, सही रास्ते पर लाने के लिए। अब यहाँ पैडियो में लुसेंसियो और हॉर्टेंसियो, अब थोड़ी सी कहानी फिर से चेंज होती है। अब तक ये कहाँ हम लोग बैरोना आ गए थे, आ, किसके साथ में, पेट्रोसियो शादी करके कैथरीन को कहाँ ले आया था, बरोना। अब यहाँ पर उसे सुधारने का हर आ, प्रयत्न करता है उसे, ओके, और वो इसको सुधार भी देता है। तब क्या होता है, फिर से हम लोग हमारी कहानी जो है पेडुआ में थोड़ा सा मूव होगी। और अब यहाँ पेडुआ में लुसेंसियो और हॉर्टेंसियो बियांका का दिल जीतने में लगे, दोनों ही पीछे लगे, हॉर्टेंसियो और कौन, <clears throat> लुसेंसियो। लेकिन बियांका को धीरे धीरे लुसेंसियो से प्यार हो जाता है। तो हॉर्टेंसियो क्या करता है, एक रिच विडो से विवाह करने का ऐलान कर देता है। अब बैप्टिस्टा मिलोना जो कि उसके पिता होते हैं, किसके, बियांका के, वो भी लुसेंसियो से शादी करने को तैयार हो जाते हैं, क्योंकि वो देखते हैं इन दोनों में से हॉर्टेंसियो और लुसेंसियो में से रिच और वेल्दी कौन है, तो लुसेंसियो होता है। अतः वो बियांका की शादी लुसेंसियो से करने को तैयार हो जाते हैं। बियांका की अब क्या होता है कि लुसेंसियो से शादी करने के लिए तो शादी का माहौल होता है, तो वो जो पैट्रिसियो होता है कहाँ वेरोना का, ओके, वह कैथरीन से कहता है कि चलो हम लोग भी शादी में सम्मिलित होंगे, चलो हम लोग भी पेडुआ चलेंगे। दोनों लोग पेडुआ पहुंच जाते हैं और वहां पहुंचकर सब लोग कैथरीन को देख करके बड़े हैरान हो जाते हैं, बड़े आश्चर्यचकित हो जाते हैं कि यार तुमने कैथरीन में इतने परिवर्तन कैसे ला दिए, कैथरीन का तो कैरेक्टर एकदम चेंज हो गया, ओके इतना चेंज कैसे हो गया। अब वह पहले की तरह बिल्कुल रूड नहीं थी, जैसी कैथरीन पहले रूड व्यवहार व्यवहार करती थी, अब बिल्कुल भी वैसा रूड व्यवहार नहीं करती थी, क्योंकि अब जो है अगर वो कहता, यहाँ तक कि इतना अपने बस में कर लिया था पेट्रोसियो ने कैथरीन को कि अगर वो कहता सूर्य को अगर चंद्रमा कहता तो वो जो है सूर्य को चंद्रमा कह देती, यानी कि अपना बिल्कुल दिमाग नहीं लगाती, हाँ में हाँ मिला रही थी एकदम, जो भी पैट्रिसियो कह रहा था वैसे ही कैथरीन कहती जा रही थी, इतना बस में कर लिया था। तो अब क्या हुआ कि यहाँ पर थोड़ा सा तो जब आते हैं यहाँ दोबारा से तो देखते हैं कि इसके व्यवहार, कैथरीन के तो व्यवहार में बहुत सारा परिवर्तन हो गया। अब वह बहुत अच्छे से बात कर रही है और सबकी इज्जत या रिस्पेक्ट भी कर रही है, तो सब लोग समझ जाते हैं ये सब चेंजेस पैट्रिसियो की वजह से आए हैं। अब यहाँ पर तीन ओके नई शादी के जोड़े हैं जिनकी अभी नई नई शादी हुई है। अब ये क्या करते हैं कि तीनों जोड़े कौन से, लिसेंसियो की बात कर रहे हैं हम, हॉर्टेंसियो की बात कर रहे हैं और पैट्रिसियो की बात कर रहे हैं। पैट्रिसियो, हॉर्टेंसियो और लुसेंसियो तीनों की नई नई शादी होती है, इनकी नई नई बीवियां होती हैं, नए नए जोड़े होते हैं, ये दोस्तों कपल होते हैं। तो इनमें एक कंपटीशन होता है कि देखते हैं कि आप लोगों में से किसकी पत्नी जो है वो सबसे ज़्यादा आज्ञाकारी पत्नी है। तो इनमें जो बहस होती है तो अपने हस या ये कहते हैं कि देखते हैं कि हम तीनों में से सबसे आज्ञाकारी पत्नी किसकी है, जो अपने हस्बैंड की सबसे ज़्यादा बात मानती हो। तो इसमें लुसेंसियो और हॉर्टेंसियो दोनों हार जाते हैं तथा पैट्रिसियो जीत जाता है, क्योंकि कैथरीन अपने हस्बैंड की सबसे ज़्यादा ओबिडेंट निकलती है, सबसे ज़्यादा आज्ञाकारी निकलती है। तो अब आपको ये पता लग गया होगा दोस्तों कि कहानी किस तरीके की थी। यानी कि अगर हम बात करें इसके मेन प्लॉट की बात करें तो मेन प्लॉट को एक बार मैं फिर से बहुत तेज़ी से डिस्कस कर देता हूं दोस्तों। इंडक्शन के बाद में, क्रिस्टोफर स्लाई के बाद में जो नया मेन प्लॉट इसका डिस्कस करने की बात करते हैं तो इस कहानी की जो शुरुआत होती है वो पेडुआ नामक जगह से होती है, जहाँ पर लुसेंशियो नामक आ, नाम का एक पढ़ा लिखा लड़का अपने सर्वेंट के साथ इस जगह पर आता है, पेडुआ नामक जगह पर। और इस जगह पर एक आदमी रहता है दोस्तों जिसका नाम है बैप्टिस्टा, ओके, बैप्टिस्टा मेलोना। क्या नाम है? बैप्टिस्टा मेलोना। इसकी दो जवान बेटियां हैं, एक का नाम है बियंका और दूसरी का नाम है कैथरीन। एक लड़की, इस लड़की ओके बियंका को लड़के लड़कों के बहुत सारे रिश्ते आते हैं, लेकिन कैथरीन बड़ी मुंहफट लड़की है, ओके, किसी को कुछ भी बोल देती है और तो इसको चलते इसके लिए कोई भी रिश्ता वहाँ पर नहीं आता है। लेकिन उसके पिता बैप्टिस्टा ने सभी लड़कों से मना कर दिया, ये कह करके कि पहले मैं अपनी बड़ी लड़-, लड़की कैथरीन की शादी करूंगा, इसके बाद छोटी लड़की बियंका की शादी करूंगा, क्योंकि बियंका को देख करके ज़्यादातर लड़के जो हैं पागल हो जाते थे। उनमें से एक लड़का लुसेंसियो, यानी कि वैसे तो बियंका के तीन शूटर दिखाए गए, लेकिन लुसेंसियो जो है उसके प्यार में कुछ ज़्यादा ही पागल था और यह अपने नौकर से कहने पर अपना भेष बदल करके, हमने क्या बताया था कि एक टीचर का रूप धारण कर लेता है, लेकिन टीचर के तो दोनों ही, हॉर्टेंसियो भी रूप धारण करता है, तो हॉर्टेंसियो जो है वो म्यूजिक टीचर का रूप धारण करता है और लुसेंसियो जो है वो लैटिन ट्रांसलेटर के टीचर का रूप धारण करता है दोस्तों। तो अब आपको बेहतरीन तरीके से क्लियर हुआ होगा। और तभी एंट्री पैट्रिशियो अपने नौकर ग्रूमियो के साथ होता है। पैट्रिशियो का दोस्त कौन है? हॉर्टेंसियो। हॉर्टेंसियो अलर्ट कर देता है पैट्रिशियो। अब जो पैट्रिशियो है वो कैथरीन से शादी करने को इच्छुक हो जाता है, तभी उसका दोस्त हॉर्टेंसियो, किसका? पैट्रिशियो का दोस्त हॉर्टेंसियो उसको अलर्ट करता है, यार पैट्रिशियो तू इस लड़की से शादी मत कर, इसकी बड़ी लड़की से शादी मत कर, क्योंकि इसकी बड़की बड़ी लड़की तो बदतमीज लड़की है। पैट्रिशियो डिसाइड कर लेता है कि अब शादी करना है तो इसी लड़की से करना है, अर्थात वो कैथरीन से शादी करके उसको साथ ले जाता है। तो इस तरीके से कॉमेडी प्ले का जो अंत होता है वो बहुत सुखद अंत होता है। और अंत में ये तीन जोड़े बनते हैं। हॉर्टेंसियो जो होता है वो एक विधवा से शादी कर लेता है, लुसेंसियो बियांका से शादी कर लेता है और पैट्रिसियो जो है वो कैथरीन से शादी कर लेता है। तो कहानी हमें लगता है दोस्तों बेहतरीन तरीके से आपको समझ आई होगी। ये इसके कुछ कैरेक्टर थे, तो आप अपने कैरेक्टर्स को सभी आ, जो है कॉपी पर लिख लें और नोट्स को बनाते चलें, क्योंकि एग्ज़ाम जैसे जैसे करीब आता जाएगा वैसे वैसे आपके नोट्स आपको मजबूती प्रदान करते जाएंगे और रिवीजन करने में भी आपको आसानी होगी साथियों। तो इसके कुछ मैं ये पूरी की पूरी स्टोरी दी है, प्यार से बैठ करके इस स्टोरी को एकदम अच्छे से सुनिएगा और सुनने के बाद में ये टेस्ट दे रहा हूँ आपको लगाने के लिए। ओके, ये टेस्ट मैं दे रहा हूँ दोस्तों, ये लगा करके आपको कमेंट बॉक्स में बताना है इसके आंसर सभी। मैं कोई भी आंसर नहीं बताऊंगा दोस्तों, ओके, सारे आंसर मैं कमेंट बॉक्स में ही बताऊंगा अगर आपके गलत होंगे तो। आ, मैं कोई दस क्वेश्चन दूंगा आपके लिए और इन दसों क्वेश्चंस के आंसर आपको कमेंट बॉक्स में बताना है साथियों। ओके, सबसे पहला ये है हु ट्रिक्स स्लाई। तो स्लाई अर्थ मैं बताता जा रहा हूँ कि जो क्रिस्टोफर स्लाई होता है उसके साथ ट्रिक कौन चलता है दोस्तों। तो चार ऑप्शन है, लॉर्ड जो है प्रैंक करता है, किंग करता है, प्रीस्ट करता है या नाइट करता है। चारों में से एक ऑप्शन देना है। अगला है who becomes Bianca's music teacher. Bianca का म्यूजिक टीचर कौन बनता है दोस्तों? तो आपको बियंका का म्यूजिक टीचर कौन बनता है, ये चार ऑप्शन आपके सामने दिए गए हैं। चारों ऑप्शन जैसे ग्रेमियो बनता है, लुसेंसियो बनता है, हॉर्टेंसियो बनता है या ग्रोमियो बनता है। तो कौन बनता है? चारों ऑप्शन में से एक ऑप्शन का सही है जिसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। फिर से मैं बता रहा हूँ, what is Christopher Sly's profession. अच्छा, क्रिस्टोफर स्लाई का प्रोफेशन क्या था? वो एक टिंकर था, टेलर था, सोल्जर था, स्पाई था। चार ऑप्शन में से एक ऑप्शन सही है, फिर आपको बताना है। अगला, how does Lucentio declare his love for Bianca. जो लुसेंशियो होता है वो बियंका के लिए किस तरह कैसे करके अपने प्यार को एक्सप्रेस करता है, डिक्लेयर करता है, तो थ्रू the Latin translation. तो दोस्तों देखो, ये जो लुसेंसियो, मैं थोड़ा सा हिंट देता हूँ आपके लिए, जो लुसेंसियो होता है वो बियंका के यहाँ एक लैटिन ट्रांसलेटर बन करके, लैटिन ट्रांसलेटर का टीचर बन करके उनके घर पर जाता है। तो आप बता सकते हो दोस्तों कि कौन सा ऑप्शन इसमें से सही होगा। दूसरा, what does Petruchio convince Kate. Petruchio जो है वो कैटे से मतलब Katherine to say about the sun. जब वो सन के बारे में कैथरीन से पूछता है पैट्रिशियो, ओके, तो आ, जो कैथरीन होती है वो क्या जवाब देती है दोस्तों? कौन सा ऑप्शन सही होगा कि that is a Petruchio जो होता है वो उससे होता तो सन है, लेकिन वो कहता है क्या ये मून है? तो कैथरीन जो होती है वो कह देती है कि हाँ, सन को सूर्य को भी मून बता देती है। तो फोर्थ वाला ऑप्शन क्या होगा आपका, सही होगा। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन क्या है, where is the most of the play set. ज़्यादातर प्ले की सेटिंग कहाँ हुई? पेडुआ में हुई, बरोना में हुई, वेनिस में हुई या बार्कविकशायर में हुई दोस्तों? तो चार में से एक ऑप्शन आपका सही है। फिर से आपको कमेंट बॉक्स में इसका भी आंसर देना, सभी के आंसर आपको कमेंट बॉक्स में देना है। मैं आपके आंसर का इंतजार कर रहा हूं दोस्तों। अगला, how does Petruchio prevent करते हैं कैटी को from eating after their marriage. शादी जब पैट्रिशियो की कैथरीन से शादी हो जाती है, कैटी से शादी हो जाती है, तो वो किस तरीके से जो है शादी के बाद कैथरीन के खाने पीने और पहनने पर रोकथाम लगाता है, किस तरीके से उसे सुधारता है दोस्तों। He says that the food is not good enough for her, ये कहता है, या she tells her she is too fat, या सिंपली फॉरबिड हर, या she tells her that food is poisoned. तो आपको चार ऑप्शन में से एक ऑप्शन सही ऑप्शन का चुनाव करना है। अगला दोस्तों, what is श्रू, इस Taming of The Shrew में श्रू कौन है दोस्तों, किसको डिफाइन किया गया है इस पूरे के पूरे प्ले में, प्ले में श्रू किसके लिए बोला गया है। तो चार ऑप्शन यहाँ पर भी दोस्तों दिए गए हैं, चारों में से एक ऑप्शन आपका सही है कि श्रू किसके लिए यूज किया गया है, कौन होता है, श्रू का मतलब क्या होता है आप ये बताना है, क्या श्रू का मीनिंग क्या होता है। तो चार ऑप्शन में से एक ऑप्शन सही है। अगला, whose wife is the first to answer the summons at the end of the play. Okay, चार ऑप्शन आपके दिए गए, किसकी पत्नी जो है वो प्ले के अंत में सबसे ज़्यादा डिसोबीडिएंट दिखाई जाती है। तो दोस्तों चार ऑप्शन आपके सामने, लुसेंशियो, पैट्रिशियोज या हॉर्टेंसियोज या बैप्टिस्टाज। ओके, चार ऑप्शन में से एक ऑप्शन आपका सही है दोस्तों। तो ये थी आज की the Taming of The Shrew, और मैं उम्मीद करता हूं दोस्तों कि आपको ये वीडियो बहुत अच्छा लगा होगा। ओके, और आगे जो वीडियो मैं बनाऊंगा आपको दूंगा वो होगी the comedy of the error पर, तो उस वीडियो को थोड़ा सा इंतज़ार करिए, दो तीन दिनों में मैं उसे जो है बना करके अपलोड कर दूंगा, रिकॉर्ड करके। तो आज के लिए दोस्तों इतना ही। जय हिंद, जय भारत साथियों। ओके।